नमस्कार दोस्तों, INDIAN JUDICIAL SERVICE में आपका स्वागत है। आशा करता हूँ आप सभी लोग बहुत ही अच्छे होंगे। आज हम लोग जो है बहुत ही महत्वपूर्ण विषय जिसमें कि हम लोग युद्ध अभ्यास के बारे में चर्चा करेंगे। यह विषय बहुत ही महत्वपूर्ण है। इस विषय के अंतर्गत हम लोग सैन्य अभ्यास किन देशों के मध्य हुआ, कब हुआ और कहाँ हुआ और ये किस सेना से संबंधित है, वायुसेना, थल सेना और जल सेना, तो इनसे हम संबंधित जो है इसको देखेंगे। चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे पहला हमारा जो अभ्यास है ये अभ्यास कोंकण है। तो अभ्यास कोंकण जो है ये भारत और ब्रिटेन के बीच में किया जाता है और ये एक नौसेना अभ्यास है, ये नौसेना अभ्यास है। तो ये नौसेना अभ्यास है। और इस बार का जो कोंकण अभ्यास है 2019 का, ये यूके के दक्षिणी तट पे, तो यूके के साउथ में मनाया गया है। तो यूके जो है यूनाइटेड किंगडम, तो यूनाइटेड किंगडम के जो है साउथ में मनाया गया। यूके के अंतर्गत स्कॉटलैंड और जो है यूनाइटेड यू यानी ब्रिटेन, ये देश आते हैं। आयरलैंड इससे अलग हो गया है, पहले आयरलैंड भी आ जाता था। नेक्स्ट आते हैं हैंड इन हैंड, वेरी बहुत ही महत्वपूर्ण ये एक्सरसाइज है जो कि भारत और चीन के बीच में मनाई जाती है। यानी भारत और चीन की जो सेनाएँ हैं वो इस पर जो है अभ्यास करती हैं, हैंड इन हैंड प्रशिक्षण अभ्यास है ये। और ये थल सेना के बीच में मनाया, थल सेना इसको जो है ये थल सेना का अभ्यास है। और इस बार का जो ये अभ्यास है ये मेघालय राज्य में मनाया गया है, मेघालय में मनाया गया। मेघालय बहुत ही मामलों में प्रसिद्ध राज्य है, जैसे कि यहाँ पर बारिश बहुत होती है। यहीं पर जो है चेरापूंजी और मासेरा में नाम ही इससे पता चलता है, मेघालय, मेघों का आलय मंदिर, मेघों का घर मंदिर। तो ये जो है थल सेना अभ्यास है हैंड इन हैंड। और भारत और चीन में याद रखिएगा, हैंड इन हैंड भारत और चीन के बीच में ये थल सेना सैन्य अभ्यास है। अगले पे आते हैं गरुड़। गरुड़ सबसे याद रखिए, गरुड़ सिक्स, ये भारत और फ्रांस के बीच में मनाया जाता है। जहाँ भी गरुड़ का शब्द आता है, गरुड़ वरुण, ये दोनों ही जो है फ्रांस के हैं। फ्रांस के साथ, भारत और फ्रांस के साथ मनाए जाते हैं, सैन्य अभ्यास होता है ये। और इस बार जो ये सैन्य अभ्यास है ये एक से बारह जुलाई के बीच में मनाया गया और किया गया। और ये गरुड़ जो है, गरुड़ जिस प्रकार से आसमान में उड़ता है, तो ये एक वायु अभ्यास है, वायु सेना का जो अभ्यास है ये वायु सेना के लिए है ये। और जो है इस बार ये जो गरुड़ अभ्यास है ये फ्रांस में मनाया गया है, यानी वहाँ पर संपन्न हुआ ये अभ्यास। अगले आते हैं सिमबैक्स। सिमबैक्स जो है ये सिम वर्ड जो है यहाँ पर सिंगापुर के लिए और बैक्स जो है वो भारत के लिए यूज किया गया। तो सिमबैक्स जो युद्ध अभ्यास है ये भारत और सिंगापुर के बीच में मनाया जाता है और संपन्न होता है। भारत और जो है सिंगापुर के बीच में हुआ। और ये एक नौसेना, क्योंकि सिंगापुर जो है वो एक आइलैंड देश है, तो ये जो है नौसेना के लिए, नौसेना अभ्यास है। और इस बार का जो ये अभ्यास है ये सिंगापुर में ही मनाया गया, वहीं पर संपन्न हुआ है। तो सिम्बैक्स 2019 ये नौसेना अभ्यास है और सिम्बैक्स ये भारत और सिंगापुर के बीच में मनाया संपन्न होता है। अगला आते हैं वरुण। जैसा हम पहले बता चुके गरुड़ और वरुण दोनों ही सैन्य अभ्यास जो है भारत और फ्रांस के बीच के हैं। जो वरुण गरुड़ सम जो अभ्यास है, सैन्य अभ्यास है, वो वायुसेना का सैन्य अभ्यास है और जो वरुण सैन्य अभ्यास है ये नौसेना के लिए है। तो ये नौसेना का अभ्यास है, ये नौसेना के लिए है। और ये जो वरुण अभ्यास मनाया गया ये गोवा में मनाया गया। इस बार जो है गोवा में ये वाला सैन्य अभ्यास किया गया है और ये मई 2019 में संपन्न हुआ। अगले आते हैं हम लोग I N B P N. I N B P N जो है ये भारत और वियतनाम के, ये इंडियन नेवी और ये बी पी एन जो है ये वियतनाम नेवी के लिए। तो I N B N जो है ये भारत और वियतनाम के बीच में संपन्न हुआ और ये इस बार जो है कैमरान, कैमरन की खाड़ी जो है वियतनाम में है। वियतनाम एक छोटा सा आइलैंड देश है जो कि चीन के पास में है और वहीं पर ये है मनाया गया। इस बार वहीं पे ये संपन्न भी हुआ है, कैमरन की खाड़ी के पास वियतनाम, और ये अप्रैल 2019 में संपन्न हुआ। अगला आते हैं हम लोग B I L N T E X, जो B I L T E X है ये वही इसी स, इसी का ही पूरा यहाँ पर नाम है ये। अगले पे आते हैं हम लोग मित्र शक्ति। मित्र शक्ति जो है ये जो है श्रीलंका के साथ, भारत और श्रीलंका जो है वो इसको संपन्न करते हैं। दोनों ही देश जो है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आने की संभावना पूरी है। मित्र शक्ति, क्योंकि भारत और श्रीलंका पड़ोसी देश हैं। और एक बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल है कि भारत और श्रीलंका को कौन सी जो है स्टेट अलग करती है, कौन सी जल संधि जो है इसको अलग करती है? तो भारत और श्रीलंका को पाक जल संधि, पाक जल संधि अक्सर एग्जाम में आता है और लोग पाकिस्तान लगा देते हैं, मगर पाकिस्तान नहीं हुआ, यहाँ पर भारत और श्रीलंका को पाक स्टेट जो है वो अलग करता है। तो ये जो मित्र शक्ति जो है ये एक थल सेना का, थल सेना का अभ्यास है और ये अब्दुल्ला जिला जो है श्रीलंका में ही इस बार संपन्न हुआ। तो ये श्रीलंका में संपन्न हुआ अब्दुल्ला जिले में। अगला आते हैं हम लोग कारपेक्ट। तो कारपेक्ट जो है ये भारत और इंडोनेशिया के बीच में, तो कारपेक्ट जो है ये भारत और इंडोनेशिया के बीच में हुआ। ये भी एक नौसेना, क्योंकि इंडोनेशिया कैसा थी, इंडोनेशिया जो है ये द्वीपों का एक समूह है जिसमें लगभग चौदह हज़ार द्वीप हैं। तो यहाँ पर जो है आपका इंडोनेशिया जो है, क्योंकि यहाँ पर नौसेना की अधिकता अवस्था, थल सेना जब वहाँ द्वीप ही द्वीप हैं तो नौसेना की ज़्यादा ज़रूरत है, इसीलिए इंडोनेशिया और भारत के बीच में कारपेक्ट जो है एक नौसेना का युद्धाभ्यास है।
और ये युद्धाभ्यास जो है मार्च 2019 में संपन्न हुआ और इसका जो शुभारंभ है ये पोर्ट ब्लेयर में हुआ था। अगले पे आते हैं हम लोग। अगला है F E F E I index. F E means यहाँ पर अफ्रीका और आई मतलब इंडिया और एक्स मतलब एक्स मतलब एक्सरसाइज। तो ये भारत और अफ्रीकी देशों के साथ जो है ये एक्सरसाइज हुई है। इसमें कई अफ्रीका देश जो है, अफ्रीकी देश शामिल थे और ये एक्सरसाइज मार्च 2019 में हुई है और ये महाराष्ट्र के पुणे पुणे में संपन्न की गई है। तो ये एक्सरसाइज भारत और अफ्रीका के बीच में हुई है। अगले में आते हैं हम लोग अल नगा टू अल नगा थर्ड। ये देख नाम से ही लग रहा है कि ये अरेबिक कंट्रीज़ का नाम है अल नगा। तो ये अरब, भारत और ओमान के बीच में संपन्न हुई है और इस बार ये ओमन में ही हुई है और ये संपन्न हुई थी मार्च में। और यह एक जो है थल सेना अभ्यास है। तो ये जो अल नगा जो है ये एक थल सेना अभ्यास है। अगला आते हैं संप्रीति। संप्रीति जो है भारत और बांग्लादेश के बीच में, भारत और बांग्लादेश के बीच में यह एक थल सेना सैन्य अभ्यास है। तो संप्रीति जो है ये भी एक थल सेना सैन्य अभ्यास है और ये जो है इस बार टंगाई, टंगाइल बांग्लादेश में हुआ। तो ये कहाँ पे हुआ इस बार? टंगाइल, टंगाइल बांग्लादेश। तो जो संप्रीति है ये एक थल सेना अभ्यास है जो कि टंगाइल बांग्लादेश में संपन्न हुआ मार्च के माह में। अगला आते हैं हम लोग इम्बैक्स। तो इम्बैक्स जो है ये भारत और म्यांमार के बीच में, तो भारत और म्यांमार के बीच में इम्बैक्स जो है एक युद्धाभ्यास किया जाता है और यह युद्धाभ्यास भी एक थल सेना, थल सेना का युद्धाभ्यास है। और इस बार ये जो है चंडी मंदिर मिलिट्री स्टेशन हरियाणा, तो ये जो युद्धाभ्यास है ये इस बार चंडी मंदिर में मनाया गया। कहाँ पे हुआ है? चंडी मंदिर है कहाँ पे? ये हरियाणा में है ये चंडी मंदिर। तो चंडी मंदिर जो मिलिट्री स्टेशन है यहीं हरियाणा में, वहीं पर भारत और म्यांमार के बीच इम्बैक्स थल सेना युद्धाभ्यास किया गया। अगला बहुत ही महत्वपूर्ण है, एग्जाम में आने की पूर्ण संभावना, स्टार बना लीजिए इसके लिए। इंद्र नेवी, जो इंद्र नेवी है ये जो है भारत और रूस के लिए, जहाँ भी इंद्र नाम आ जाता है तो आप याद रखिए इंद्र का वज्र सफ़ेद होता है, उसी तरह रूस का एरिया जब भी हम देखते हैं नक्शे में, मैप में, तो सफ़ेद दिखता है क्योंकि वो बर्फ़ से ढका हुआ है। तो याद रखिएगा। और इसका इंद्र का हाथी भी देखिए सफ़ेद हाथी होता है, ऐरावत। तो याद रखना बहुत ही आसान है, इंद्र नेवी। और दूसरी सबसे नेवी पता चल रहा है तो ये नेवी का अभ्यास। तो इंद्र नेवी जो है ये एक जो है नौसेना अभ्यास है पहली बात। दूसरी चीज़, ये भारत और रूस के बीच में संपन्न होता है और इस बार का जो अभ्यास है ये विशाखापट्टनम भारत में संपन्न हुआ है। तो ये इस बार जो है विशाखापट्टनम में, तो विशाखापट्टनम में इस बार ये संपन्न हुआ और ये दिसंबर 2018 में हुआ था। अगला आते हैं हम लोग एकुवेरिन। एकुवेरिन जो है ये भारत और मालदीव, तो एकुवेरिन जो है ये भारत और मालदीव के बीच में है और ये भी एक थल सेना अभ्यास है, थल सेना अभ्यास है ये। और ये इस बार जो है मालदीव में, मालदीव का एक स्थान है मफी मफीला फूसी, मफीला फूसी में लिख देता हूँ यहाँ पे, मफीला फूसी, ये मालदीव में है ये जो स्थान मफीला फूसी, वहीं पर ये थल सेना युद्ध अभ्यास किया गया। तो पहली बात ये एक थल सेना अभ्यास है और ये जो है मफीला मा, मफीला फूसी जो है ये मालदीव में एक स्थान है, वहीं पे हुआ, ये भारत और मालदीव के बीच में होता है। अगला आते हैं हम लोग सैन्यू मैत्री। सैन्यू ये शब्द जापान से आता है, तो जापान का पूरा नाम भी यही था सैन्यू, तो यहाँ से सैन्यू मैत्री, तो सैन्यू मैत्री यानी भारत और जापान की मैत्री संबंधित यहाँ पे, तो ये भारत और जापान से जो है इन दोनों देशों के मध्य में ये होता है और ये एक जो है वायुसेना अभ्यास है। तो ये कैसा अभ्यास है? ये एक वायुसेना अभ्यास है। तो सैन्य मैत्री एक वायुसेना अभ्यास है और जो इस बार का जो ये सैन्य मैत्री है ये हमारा जो है आगरा उत्तर प्रदेश, बहुत ही महत्वपूर्ण है, एग्जाम में आने की संभावना है इसकी, क्योंकि उत्तर प्रदेश से हुआ है तो उत्तर प्रदेश के एग्जामों में विशेष कराने की संभावना है। तो ये इस बार जो है वायुसेना का जो स्टेशन आगरा उत्तर प्रदेश में है वहाँ पर सैन्य मैत्री युद्ध अभ्यास हुआ। सैन्य शब्द को याद करने देखिए सैन्यू बैटरीज भी आती हैं जो जापान में बनती, बहुत ही फेमस बैटरीज हैं, और उसी तरह से ये सैन्य शब्द याद रखनी है, सैन्य जो है ये भारत और जापान के बीच में युद्ध अभ्यास। अगला पुनः आते हैं तो युद्ध अभ्यास कोंकण। तो युद्ध अभ्यास जो कोंकण है ये भारत और ब्रिटेन, ये शुरू में भी अब लोगों ने एक बार पढ़ा था, पहला यही था और दूसरा भी यही है युद्ध अभ्यास कोंकण। तो ये युद्ध अभ्यास जो कोंकण है ये भारत और किस देश में बीच में होता है? ब्रिटेन के। तो ग्रेट ब्रिटेन के बीच में ये जो है भारत और इस बार जो है 2018 नवंबर और दिसंबर में ये संपन्न हुआ था गोवा द्वीप पे। तो ये आपका गोवा द्वीप में संपन्न हुआ है युद्ध अभ्यास कोंकण। और ये किस तरह का अभ्यास है? ये एक नौसेना अभ्यास है। अगले अभ्यास पे आते हैं, अभ्यास कोप इंडिया। तो कोप इंडिया जो है ये भारत और अमेरिका के, अभी तक अमेरिका का कोई भी युद्ध अभ्यास नहीं आया, हम लोगों ने इतने अभ्यासों की चर्चा की। पहला ये आता है अमेरिका का, तो इसको याद करना बहुत ही आसान है, कोप इंडिया। तो कोप इंडिया, कोप शब्द भी किसी, किसी भी युद्ध अभ्यास में नहीं आया। तो कोप इंडिया जो युद्ध अभ्यास है ये भारत और अमेरिका के बीच में संपन्न होता है। और ये एक वायुसेना, जो कोप इंडिया अभ्यास है ये एक वायुसेना अभ्यास है और ये अभ्यास जो है ये पश्चिम बंगाल में हुआ है। ये इस बार जो है पश्चिम बंगाल दिसंबर 2018 को संपन्न हुआ। नेक्स्ट पे आते हैं वज्र प्रहार। जो वज्र प्रहार है युद्ध अभ्यास, ये भारत और अमेरिका के बीच में हुआ। अंतर सिर्फ इतना है कि जो अभ्यास कोप इंडिया था ये एक वायु, वायुसेना युद्ध, युद्ध अभ्यास था और जो वज्र प्रहार युद्ध अभ्यास है, वज्र प्रहार, ये एक थल सेना युद्ध अभ्यास है। तो ये एक थल सेना अभ्यास है और थल से याद रखिएगा ये राजस्थान, तो ये राजस्थान में संपन्न हुआ है ये युद्ध अभ्यास। और जो कोप इंडिया हुआ था ये कहाँ पे हुआ था? ये पश्चिम बंगाल में हुआ था। यहाँ समुद्री तट है और राजस्थान में कोई समुद्री तट नहीं है, इसलिए ये जो है यहाँ पे हुआ। अगला आते हैं हम लोग इंद्र। तो इंद्र युद्ध अभ्यास, तो हम लोग पहले ही चर्चा कर चुके हैं इंद्र के लिए एक, तो उसी तरह से इंद्र युद्ध अभ्यास जो है ये जो है भारत और रूस के बीच में, तो भारत और रूस के बीच में जो है इंद्र युद्ध अभ्यास होता है। अभी इससे पहले जो इंद्र ने भी आया था, अब ये इंद्र है सिर्फ। तो ये इंद्र अभ्यास जो है ये भारत और भारत और रूस के बीच में होता है और ये एक थल सेना अभ्यास है। जब इंद्र नेवी आता है तो वो नेवी का अभ्यास है और ये एक साधारण इंद्र लिखा हुआ है यहाँ पर, तो ये एक थल सेना अभ्यास है। और इस बार जो है ये नवंबर माह 2018 में जो है झांसी उत्तर प्रदेश में संपन्न हुआ है। अगला आते हैं समुद्र शक्ति। तो समुद्र शक्ति युद्ध अभ्यास ये भारत और इंडोनेशिया के बीच में, तो समुद्र शक्ति जो है किन देशों के बीच में होता है? ये भारत और इंडोनेशिया के बीच में होता है। ये कब संपन्न हुआ? ये नवंबर 2018 में संपन्न हुआ। और ये जो है इस बार का जो समुद्र इंद्र शक्ति, समुद्र शक्ति जो युद्धाभ्यास है ये इंडोनेशिया, इंडोनेशिया में ही हुआ है। और एक चीज़ हम पहले ही चर्चा कर चुके हैं कि इंडोनेशिया एक जो आइलैंड समूह का देश है, तो यहाँ पर ये कैसा होना चाहिए? ये एक नौसेना का, ये नौसेना का जो है तो नौसेना का ये जो होगा एक युद्ध अभ्यास होगा, तो नौसेना का युद्ध अभ्यास है ये। अगला आते हैं हम लोग धर्म गार्डियन। तो धर्म गार्डियन ये युद्ध अभ्यास जो है ये भारत और जापान के बीच में हुआ है। तो धर्म गार्डियन जो है ये भारत और जापान के बीच में, और ये कैसा थल अभ्यास है, ये एक थल सेना अभ्यास है। और इस बार जो है ये आपका मिजोरम में हुआ है। अगला आते हैं हम लोग इब सागर। इब सागर में यहाँ पर तीन देश हैं। पहला है भारत, दूसरा है ब्राज़ील, तीसरा है दक्षिण अफ्रीका। तो इब सागर जो है इस बार ये जो है सिम्स टाउन दक्षिण अफ्रीका में संपन्न हुआ और ये एक नौसेना अभ्यास है। तो किस तरह का अभ्यास है ये? नौसेना का अभ्यास है इब सागर। फिर से एक इंद्र अभ्यास आ गया है। देखिए इस बार नाम जो है एविया इंद्र है। हम लोगों ने तीन अभी तक पढ़े, इंद्र नेवी, इंद्र और एविया इंद्र। तो जो एविया इंद्र है, देखिए इंद्र नेवी जो था वो इंद्र के लिए था, नेवी के लिए था सॉरी, और जो इंद्र अभ्यास था वो थल सेना के लिए था, और ये एविया तो ये एयर लग रहा है, देखिए बढ़ने में भी एविया है, एविया एयर एविएशन, तो जहाज, तो यहाँ पर जो है एविएशन जो होता है वो हवाई जहाज़ों के संबंधित वर्ड है। तो ये जो है एक वायु सेना का, तो ये वायु सेना से का युद्ध अभ्यास है और ये भारत और रूस के बीच में हुआ है इंद्र एविया। और ये जो है लिपेत्सक रूस, इस बार ये रूस में ही संपन्न हुआ है, स्थान है लिपेत्सक, लिपेत्सक। नेक्स्ट पे आते हैं काजिंद। काजिंद जो है ये भारत और कजाकिस्तान, काजी मतलब कजाकिस्तान और जिंद मतलब हिंद, भारत। तो काजिंद जो है भारत और कजाकिस्तान के बीच में संपन्न एक थल सेना अभ्यास है ये जो है, क्योंकि कजाकिस्तान देखिए थल सेना क्षेत्र क्षेत्र एरिया भी है, तो इसीलिए ये थल सेना युद्ध अभ्यास है। और जो ये अभ्यास है ये कजाकिस्तान के, कजाकिस्तान में ही संपन्न हुआ है और स्थान है वहाँ पर ओटार प्रांत। तो ओटार में ये कजाकिस्तान की एक स्थान है ओटार, ओटार में ये स्थान जो है इसी स्थान पर ये युद्धाभ्यास किया गया। नेक्स्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कई बार ये एग्जामों में पूछा भी जा चुका है, नोमैडिक एलिफेंट। नोमैडिक एलिफेंट है ये मंगोलिया, ये मंगोलिया में जो है भारत और मंगोलिया के बीच में संपन्न होता है और इस बार ये मंगोलिया में ही मनाया गया है, वहीं पर संपन्न हुआ है। और ये एक थल सेना, क्योंकि मंगोलिया लैंडलॉक कंट्री भी है, लैंडलॉक कंट्री जो किसी भी महासागर से नहीं जुड़ती है, तो मंगोलिया जो है ये मंगोलिया में ही संपन्न हुआ। और ये एक थल सेना, क्योंकि वहाँ वायु जल सेना की कोई ज़रूरत आवश्यकता नहीं है नेवी की, और इसीलिए ये जो है ये एक नोमैडिक एलिफेंट जो है ये एक भारत और मंगोलिया के बीच में थल सेना युद्ध अभ्यास है और इस बार ये मंगोलिया में ही संपन्न हुआ था। नेक्स्ट आते हैं और आखिरी है ये अभ्यास मैत्री। तो अभ्यास मैत्री है ये भारत और थाईलैंड के बीच में किस तरह का युद्ध अभ्यास है? ये भी एक थल सेना युद्ध अभ्यास है। भारत मैत्री एक थल सेना युद्ध अभ्यास है और ये भारत और थाईलैंड के बीच में संपन्न हुआ। और इस बार ये कहाँ संपन्न हुआ? इस बार ये थाईलैंड में ही संपन्न हुआ है। धन्यवाद दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो कृपया करके इस वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और बेल आइकन का जो बटन होता है उसको ज़रूर दबा दीजिए, जिससे कि आगे आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। और हम इस चैनल पर ज़्यादातर वही वीडियो बनाएंगे जो कि बेसिकली जुडिशियल एग्जाम्स में GS के पर्पज़ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। पर ऐसा नहीं है कि ये वीडियो सिर्फ जुडिशियल एग्जाम्स के लिए ही महत्वपूर्ण है, अन्य एग्जाम्स के लिए भी महत्वपूर्ण है, तो वो भी लोग इसे देख सकते हैं। पर मुख्यतः हम लोगों ने फोकस यही किया है कि ऐसे वीडियो बनाए जाएं जो सिर्फ जुडिशियल एग्जाम्स में पूछा जाता है, बेसिकली पूछा जाता है। तो आप हमारे वीडियो को जरूर देखते रहिए और सब्सक्राइब करते रहिए, और अगर आपको पसंद आता है तो आप इसे लाइक भी कर सकते हैं। Thank you.